ग़ाज़ीपुर पुलिस ने नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म करने वाले अभियुक्त को किया गिरफ्तार। नमस्कार, मैं रीमा आप सभी का स्वागत करती हूं jansandesh times पर। डीसीपी उत्तरी देवेश कुमार पांडे व एडीसीपी उत्तरी प्राची सिंह के नेतृत्व में ग़ाज़ीपुर पुलिस को बड़ी सफलता उस समय मिली जब एक नाबालिग से दुष्कर्म कर आरोपी गिरफ्तार हो गया। बता दें कि ग़ाज़ीपुर प्रभारी निरीक्षक अनिल कुमार सिंह की टीम ने नाबालिग से दुष्कर्म का आरोपी विनोद कश्यप को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अभियुक्त विनोद कश्यप सीतापुर का रहने वाला बताया जा रहा है और उसके खिलाफ पीड़िता की मां ने 4 अक्टूबर को ग़ाज़ीपुर पुलिस को एक तहरीर दी थी, जिसके बाद से ग़ाज़ीपुर पुलिस निरंतर अभियुक्त की तलाश में छापेमारी कर रही थी। फिलहाल ग़ाज़ीपुर पुलिस ने अभियुक्त विनोद कश्यप को दुष्कर्म के आरोप में मुकदमा दर्ज कर जेल भेज दिया है। बताया जा रहा है कि आरोपी वर्तमान में ग़ाज़ीपुर थाना अंतर्गत झोपड़पट्टी में ही रहता था। तो यह थी खबर लखनऊ से। बने रहिए jansandesh times के साथ। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।